हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं एके आउटोमोटिव ब्लॉग्स आज की वीडियो उन लोगों के लिए हैं जो एक फैमिली कार लेना चाहते हैं पर उनका बजट इतना नहीं है कि वो एक्सपेंसिब का एफॉर्ड कर सके आज हम आपके लिए ही लो बजट में आने वाली दो फैमिली कार के बारे में बताएंगे तो मेक शूर अगर आप पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेल नोटिफिकेशन आन कर लें ताकि जो भी निव वीडियो हम डाले उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले जाए और आप हमस से कार से रिलेटेड कुश्शन भी हमारे इंस्ट्राग्राम पर पूछ सकते हैं उसके लिए आप हमें इंस्ट्रापर फॉलो कर लिजे हमारा इंस्ट्राग्राम हैंडल नीचे फ्लैश हो रहा होगा तो आईए वीडियो को स्टार्ट करते हैं आज हम आपको इंडियन मार्केट में पिकने वाली दो सबसे चीपेस्ट कार के बारे में पताएंगे हैं इन कारों की स्टार्टिंग प्राइस फोल लैक रुपैसे भी कम हैं इन कारों में मारूती सुच की ओल्टो और टैटसन रेडिगो सामिल हैं इन कारों में स्टाइलिस लुक के साथ डीसेंट परफोर्मेंस मिलता है आज हम आपको इन दोनों ही एंट्री लेवल कारों की सभी वेरियंट्स की प्राइस के बारे में बताएंगे इसके बाद आप खुद डिसाइड कर पाएंगे कि इन कारों में कौन सा मॉडल आपके बज़ेट में सबसे किफायती होगा तो आईए देखते हैं मारूती सुच की ओल्टो इसमें 796 CC का 3 सिलेंडर 4 वॉल BS6 कम्प्लाइंट वाला इंजन दिया गया है जो 6000 RPM पर 48 PS की मैक्सिमम पावर और 3500 RPM पर 69 Nm का पीक टॉक जनरेट करता है इसका इंजन 5 स्पीड मैनुल ट्रांस्मिशन से लेस है जैसा कि आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं आल्टो की प्राइस लिश्ट आ रही है अब अगर जो दूसरी कार है उसके बारे में बात की जाए तो दूसरी कार डैट संडेडी गो जो इंडियन मार्केट में डैट संडेडी गो दो इंजन से विक्री हो रही है इसमें 0.8 लीटर और 1 लीटर का इंक्लियूद किया गया है इंजन परफॉर्मेंस की बात करें तो इसका 0.8 लीटर का इंजन 5,678 आर्पियम पर 54 पीएस की पावर जनेरेट करता है और 4,386 आर्पियम पर 17,2 न्यूटन मीटर का टॉक प्रेडियूस करता है वही इसका 1 लीटर इंजन 5,500 आर्पियम पर 68 पीएस की मैक्सिमम पावर और 4,250 आर्पियम पर 91 न्यूटन मीटर का टॉक जनेरेट करता है इसमें 5-speed manual transmission के साथ 5-speed automatic transmission का भी option मिल सकता है अगर आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे तो Jackson Ready Go की price list आपको नज़र आ रही होगी सो आज की वीडियो में बस इतना ही आई हो आपको वीडियो informative और interesting लगी होगी अगर लगी हो तो वीडियो को जादे से जादे लाइक करें शेयर करें और comment करें हमें अपने solutions भी हमसे शेयर करें ताकि हम उन पर वीडियो बना कर आप तक पहुचा सकें और आप इस चैनल को support करें क्योंकि आपके support से ही हमें motivation मिलता है सो वीडियो देखने के लिए आपका thanks, stay safe and healthy we are a helmet while riding and we are a seatbelt while driving सो मिलते हैं ऐसी किसी new वीडियो में तब तक के लिए अपना खयाल रखिये और देखते रहे हैं एक आटोमोटिव ब्लॉग्स झाल झाल